बिना मिक्सर के, बिना इलेक्ट्रिक बीटर के, बिना किसी कॉफ़ी मशीन के हम बनाएँगे एकदम रेस्टोरेंट कैफे स्टाइल झागदार कॉफ़ी, और वो भी कुछ वायरल हैक के साथ। तो ये हैक काम करता है या नहीं, ये हम देखेंगे। नमस्कार, मैं अंकिता और आप सबका स्वागत है आपके अपने Masti Bhari duniya food channel में। तो इसे बनाने के लिए मैंने ले लिया है दस रुपये की कॉफ़ी, एक छन्नी और एक बॉटल। बॉटल मैंने कांच की ली है, आप कोई सा भी छोटा सा कोल्ड ड्रिंक वाला बॉटल आता है उसे भी ले सकते हैं। यहाँ मैंने पानी लिया है, ये पानी गर्म है, आपको ठंडा पानी यहाँ इस्तेमाल नहीं करना है, आपको गर्म पानी इस्तेमाल करना है। एक प्लेट ले लेना है जिसमें आप जब छन्ने से मैश करो तो अच्छी तरीके से मिक्स हो। तो यहाँ मैंने एक चम्मच ले लिया है कॉफ़ी। अब इसके बाद हम गर्म पानी जो है वो हम दो चम्मच के करीब में यहाँ पे ऐड करेंगे। पानी ठंडा नहीं होना चाहिए, मैं बार बार आपको बता रही हूँ कि पानी गर्म ही होना चाहिए। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी ले लीजिए। कुछ लोगों को ना हल्ला हल्का चीनी पसंद होता है, कुछ लोगों को ज़्यादा चीनी पसंद होता है। मैंने यहाँ पे दो चम्मच चीनी लिया है। अब इसको अच्छी तरीके से इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे। दो से तीन मिनट में आप देखेंगे कि इसका कलर भी चेंज हो जाएगा, ये काफ़ी ज़्यादा लाइट कलर हो जाएगा और फ्लफ़ी हो जाएगा, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा झागदार बन के तैयार होगा। तो कलर इसका चेंज हो रहा है, आप खुद ब खुद देख सकते हैं। तो ये जो हैक है ये हंड्रेड परसेंट काम करता है, बहुत ज़्यादा वायरल था ये, तो मैंने सोचा कि इसे मैं भी ट्राई करूँ, आपके साथ शेयर करूँ। मैंने इसकी एक शॉर्ट्स वीडियो डाली हुई है पहले से ही अपने चैनल पे, पर आज मैंने सोचा कि इसकी एक लॉन्ग वीडियो डालते हैं। तो ये देखिए दो से ढाई दो से ढाई मिनट हो चुके थे, तो ये कॉफ़ी का कलर ऐसा हो गया था। तो लगभग मेरा तीन मिनट से भी कम समय में ये बन के एकदम फ्लफ़ी फ्लफ़ी सा, एकदम लाइट कलर हमारा एकदम जो है क्रीमी क्रीमी सा ये कॉफ़ी तैयार हो गया है। देखिए है ना एकदम क्रीमी सा। और इसको थोड़ा सा मैं और करूँगी आधे मिनट तक, लगभग तीन मिनट तक मैंने इसको किया है इसी तरीके से। हाथ भले दुखने लगेगा लेकिन बिना मिक्सर के, बिना ही इलेक्ट्रिक बीटर के अगर हमारे घर में आसानी से कॉफ़ी बन के तैयार हो जाए। अक्सर करके क्या जो बच्चे हॉस्टल वगैरह में रहते हैं या फिर कुछ लोग बाहर रहते हैं जिनके पास मिक्सर वगैरह नहीं रहता है, कॉफ़ी बीटर नहीं रहता, इलेक्ट्रिक बीटर नहीं रहता है, कॉफ़ी बनाने की मशीन नहीं रहती है, पर कॉफ़ी पीना उनको बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो उनके लिए ये तो बहुत ज़्यादा आसान है क्योंकि छन्नी जो है वो हर घर में होती है। तो ये हमारी देखिए हमारी कॉफ़ी बन के तैयार हो गई है। तो अब हम इसको थोड़ा सा ग्लास में डालेंगे, आधे सिरप को हम ग्लास में डालेंगे, आधे को हम अभी रहने देंगे, लास्ट में ऐड करेंगे। तो आधा डालने के बाद हमको क्या करना है ना, इसमें कुछ आइस क्यूब्स डालने हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे कोल्ड कॉफ़ी बना रही हूँ तो यहाँ पे आइस क्यूब्स डालने बहुत ज़रूरी है। तो तीन से चार मैंने आइस क्यूब्स डाल दिए। अब चिल्ड चिल्ड दूध मैंने यहाँ पे एक कप डाला पहले, उसके बाद अच्छी तरीके से इसको स्पून डाल के ना अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आपको ना क्या करना है, फिर थोड़ा सा दूध और ऐड करना है। तो यहाँ मैंने अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लिया है और यहाँ पे फिर मैंने दूध डाल दिया है आधा कप और, और जो बचा हुआ हमारा झागदार कॉफ़ी है उसको ऊपर से डाल देंगे हम। सारे कॉफ़ी को मैंने ऊपर से ऐड कर दिया है। यहाँ पे ये देख सकते हैं आप लोग कि कितना ज़्यादा झागदार है ये, कितना ज़्यादा फ्लफ़ी ये बन के तैयार हुआ है।
और बहुत ही ईजी इजी तरीके से। तो जब भी आपका मन करे कॉफ़ी पीने का, वो भी कोल्ड कॉफ़ी हो या हॉट कॉफ़ी हो, जो भी पीने का मन करे, दो से तीन मिनट का समय लगेगा आपका और आपके घर पे एकदम कैफे जैसी कॉफ़ी बन के तैयार हो जाएगी। तो जैसे कैफ़े में बनाते हैं ना, ऊपर से थोड़ा सा चॉकलेट सिरप ऐड कर दिया मैंने। थोड़ा सा क्या करेंगे ना, कॉफ़ी को, कॉफ़ी का जो पाउडर होता है ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे। और मेरे पास पास जो ना वो सिल्वर बॉल्स रखे थे तो मैंने उनसे थोड़ा सा इसको डेकोरेट कर दिया। तो बहुत ही सिंपल और ईजी सा हमारा एक जो है कॉफ़ी बन के तैयार हो गया है। देखिए, और देखने में भी कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और पीने में तो बहुत मज़ेदार था। तो सेकंड हैक को ट्राई करते हैं। ये बॉटल वाला जो हैक था ये भी काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा था, तो हमने सोचा कि इसे भी ट्राई करते हैं। मैं आपको बता दूँ कि ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है बॉटल वाला, मैंने इसके पहले ट्राई नहीं किया था। चाय छन्नी वाला तो मैंने ट्राई किया भी था, पर इसको मैंने नहीं ट्राई किया था। तो यहाँ मैं ये अपने लिए बना रही हूँ। तो यहाँ मैंने तीन चम्मच चीनी, एक चम्मच कॉफ़ी और फिर मैंने दो चम्मच के करीब में पानी ऐड कर दिया है। अब उसके ऊपर ढक्कन लगा देते हैं हम। ढक्कन लगाने के बाद आपको क्या करना है ना, इसको शेक शेक करना है। तो ये भी दो से तीन मिनट ही लगा था मुझे, मैं एग्जैक्ट टाइम नहीं बता सकती हूँ, तीन मिनट से कम भी लगा हो सकता है, पर बहुत ही ईज़िली ये भी बन के तैयार हो गया। थोड़ा हाथ दुखने लगा था मेरा, लेकिन फिर भी ये वर्क भी, ये जो हैक है ना, ये भी पूरा हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, तो इसे भी आप आप ट्राई कर सकते हैं। तो जिसके घर में इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है, कॉफ़ी बनाने की मशीन नहीं है, वो भी ईज़िली कॉफ़ी मार्केट जैसी बनाकर पी सकता है। बस इस तरीके से खाली बॉटल तो सबके घर में होती है, कोल्ड ड्रिंक वगैरह की जो छोटी सी बॉटल आती है उसमें भी आप इसको ट्राई कर सकते हैं। तो उसके बाद मैंने क्या किया, इसमें चिल्ड चिल्ड दूध डाल दिया और कुछ कॉफ़ी सॉरी कुछ आइस क्यूब डाल दिया जो इसमें पड़ नहीं रहे थे। और सेम प्रोसेस के साथ मैं इसे ऊपर से थोड़ा सा गार्निश कर देती हूँ ताकि देखने में भी ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगे। पीने में तो ये बहुत मज़ेदार था, मैं क्या बताऊँ आपको। कॉफ़ी मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। ऊपर से थोड़ा सा मैंने क्या किया, कॉफ़ी पाउडर डाला, थोड़ा सा चॉकलेट सिरप इसमें ऐड करा, फिर वाइट बॉल जो थे वो हमने इसमें ऐड करा और ये बहुत मज़ेदार हमारी जो कॉफ़ी है वो बनके तैयार हो गई थी। तो आप लोग भी इस हैक को ज़रूर ट्राई करें, हंड्रेड परसेंट वर्क करता है ये। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियोस अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो ये देखिए दोनों कॉफ़ियाँ मेरी मज़ेदार सी बन के तैयार हो गई थी। तो मैं इसे पीने जा रही हूँ और आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें गर्मियों में।